Hello everyone, welcome to my channel दोस्तों आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हूँ एक comparison video और आज मैं कॉम्पैर करने वाले हो Wow Skin Science Muldani Mittti Face Wash and Wow Skin Science Upten Cream Face Wash का ये दोनों ही Face Wash मैंने यूज किया है और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि इन दोनों face wash को use करते टाइम मैंने इन में क्या difference notice किये है दोस्तो दोनों ही face wash tube packaging में आते हैं और दोनों face wash का price है 259 रुपेश जिसमें आपको same 100 ml quantity मिलती है और आप इन दोनों ही face wash को 30 months तक use कर सकते है Wow Skin Signs का मुलतानी मिट्टे face wash आता है bright clean and oil balanced skin के लिए वहीं पर upton face wash आता है tan and blemishes remove के लिए दोनों ही face wash सभी type के skin के लिए shootable है तो सबसे पहले मैं आपको इन दोनों face wash का texture दिखाती हूँ सबसे पहले मैं आपको दिखाती हूँ मुलतानी मिट्टे face wash का texture तो यह face wash creamy texture में आता है and fragrance इसकी बहुत ही mild है तो यह Wow Skin Signs का मुलतानी मिट्टे face wash है और अब मैं आपको दिखाते हूँ Wow Skin Signs का upton cream face wash तो दोनों ही face wash का जो color है वो same है यह है upton cream face wash इसका texture बहुत ही creamy है comparison to मुलतानी मिट्टे face wash and upton face wash में आपको बहुत ही small size के scrubbing beads मिलते हैं जैसा कि अभी आप मेरे hand पर देख सकते हैं तो यह इन दोनों face wash का texture है दोनों की fragrance बहुत mild है अब मैं आपको यह दोनों face wash मेरे half of face पर apply करके इनके result में difference दिखाते हूँ अब मैं मेरे half face पर apply करूँगे wow skin science का मुलतानी मिट्टे face wash and half face पर मैं apply करूँगे wow skin science का ही upton cream face wash दोनों face wash की मैंने required amount ली है अब मैं इन दोनों face wash से एक मिनट के लिए मेरे face and neck पर हलकी हाथ से circular motion में massage कर लोंगे मुलतानी मिट्टे face wash में है मुलतानी मिट्टी मुलतानी मिट्टी हमारी skin को deep clean करती है skin से excess oil को control करती है एं हमारी skin को healthy and glowing बनाती है upton face wash में है turmeric and saffron turmeric हमारी skin को naturally bright and glowing बनाती है and saffron हमारी skin tone को even बनाते है एक मिनट तक massage करने के बाद मैं मेरे face को normal water से wash कर लोंगी face wash करने के बाद मेरे skin कुछ ऐसे दिख रही है इस side मैंने मुलतानी मिट्टी face wash यूज किया था और इस side upton face wash दोनों ही face wash से मेरे skin पर glow आ गया है बट upton face wash से skin पर ज्यादा glow आया है comparison to मुलतानी मिट्टी face wash दोनों ही face wash से मुझे मेरे skin बहुत ही smooth लगती है बट upton face wash से मुझे मेरे skin ज्यादा smooth लगती है दोनों ही face wash मेरे skin को बिलकुल भी dry नहीं बनाते हैं दोस्तो प्रिवेस क्लिप में आपने इन दोनों face uos के मेरी skin पर result देखे ये दोनों ही face uos हमारी skin को deep clean करते हैं एंड हमारी skin को healthy and glowing बनाते हैं दोनों ही face uoos से मेरी skin पर बहुत अच्छा glow आता है but मुलतनी मिटी face uos के comparison में Upten Face Wose से मेरी स्किन पर ज्यादा अच्छा ग्लोँ आता है Upten Face Wose में आपको बहुत ही स्मोल साइज के स्क्रबिंग बीट्स मिलते हैं जो हमारी स्किन से ड़्ट स्किन से डर्ट स्किन एमपुरिटी को रिमोव करते हैं हमारी स्किन और लग बनाते हैं कि दोणों ही face wash से मुझे मेरी स्किन बहुत ही smooth लगती है, BUT मृतानी मिटी face wash के comparison में, Uptun face wash से मुझे मेरी स्किन जाधा smooth लगती है, क्योंकि इस face wash का जो texture है, वो मृतानी मिटी face wash के comparison में, बहुत जाधा creamy है, दोनों ही face wash हमारी skin को dry नहीं बनाते हैं बट कुछ time के बाद मुलतानी मिटी face wash से मुझे मेरी skin dry feel होना start हो जाती है वहीं पर upton face wash से लंबे time तक मुझे मेरी skin बिलकुल भी dry नहीं लगती है तो दोस्तों ये कुछ differences है जो इन दोनों face wash को use करते time मैंने मेरी skin पर notice किये हैं हो सकता है कि आपको उससे अलग result मिले तो दोस्तों अगर आपकी skin dry है normal है तो आपके लिए best है वाउ skin science का upton cream face wash और अगर आपकी skin oily है बहुत जादा oily है तो आप यूज़ करें दोस्तों ये था मेरा आज का comparison वीडियो आपको helpful लगे आपको पसंद आए अगर वीडियो helpful रहता है पसंद आता है तो वीडियो को like कमेंट और share कर दीजिए और हाँ friends ये जो difference मैंने share किये है वो मैंने मेरी skin पर notice किये हैं हो सकता है कि आपको उससे अलग result मिले क्योंकि हर product सबकी skin पर अलग-अलग तरीके से काम करता है वैसे दोनों ही face wash के result काफी अच्छे है आप इन दोनों में से किसी भी face wash को try करना चाहे कर सकते हैं दोनों के ही link मैंने नीचे description box में provide कर दिये हैं आप वहाँ से check out कर लेना दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो अ मेरे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक केर